हलो स्टुडेंट मैं शिवानी सोलन आपका वल्कम करती हो हमारे अपने यूट्यूब चैनल ससी बुलट पे आज बचो हम जैसे मैंने आपको बताया था कि हम लोग ससी बुलट पर एक स्पेशल सिरीज लेकर आए हैं दो तरह की सिरीज है एक वुकाब बुलट करकर और है जिसे पे हम इस उन." तरह से हम एक ग्रैमर की सिरीज को लेकर आए हैं डेली बेसे पे हम टॉपिक वाइस प्रिवेस आज कोश्टन करेंगे, जैसे कि SAC बुलट आप यूटूब चानल का नाम देख सकते हो, तो इट मीस हम कहीं न कहीं फोकॉस जो कर रहे हैं, हम कहीं न कहीं फोकॉस SAC पे कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट्स हैं, जो बेस्ट एक प्लाटफॉर्म देखना चाहते हैं, जहां पर उनको क्वालिटी, और प्लस वो कंटेंट मेल जाए, वो चीज मेल जाए, जो उनके एक्जाम में आएगे, तो उनी के लिए, इस्पेशली उनी के डिमांड पर हमने चीजों को स्टार्ट किया है, वोकाब ब अच्छे फॉर्स कोशन देख सकते हैं, फॉर्स कोशन आपने देखा यहां पर, यह कोशन आपके, SAC सीजल, मेंस का कोशन है, जो 29, जैनवरी 2022 में हुआ है, कोशन क्या है कि, अनलेस वी आर नॉट शूर और गोल्स, वी केन नॉट एचीव देम, यह कोशन में आप देख सक तो examiner ने एक पार्ट को अंडरलाइन करके दे रखा है, और जितने पार्ट को अंडरलाइन करके दे रखा है, आप अच्छे देख सकते हैं, उतने पार्ट के लिए नीचे तीन रिप्लेस्मेंट डाल रखी है, रिप्लेस्मेंट मतलब उतने पार्ट के लिए नीचे तीन option दे रखें, आपको ये check करना है, कि अगर ये part सही नहीं है अगर ये part correct नहीं है then in में से कौन सो option इस part को replace करेगा उसकी जेगे पे use होगा और अगर ये ही part बिल्कुल correct है, then आपका answer option बनेगा no improvement then आपका answer option बनेगा no improvement अब देखो बचो, यहाँ पर point क्या आता है, unless we are not sure, unless की बात करें, तो unless एक अपने आप में negative word है, unless की बात करें, तो unless एक अपने आप में negative word है, देखो किस तरह से, अगर हम बात करें बचो, unless की आपको ध्यान रखना है कि unless जो होता है वो negative sense में आता है यानि की वो एक negative word है और अगर unless किसी भी statement में use है और statement यह जिस clause में भी use है, उस clause में हम कभी भी not का use नहीं करेंगे क्योंकि अपने आप में ना नहीं है जैसे में आपसे कहा कि आप जब तक पढ़ोगे नहीं, महनत नहीं करोगे, आप पास नहीं हो सकते मतलब जब तक महनत नहीं करोगे, बोले में नहीं आएगा बढ़ हम इसमें नहीं का यानि कि not का use नहीं करते बिकाज यह अपने आप में ही negative है और जब यहां पर not का use नहीं होगा तो क्या हम इस sentence में आर के साथ not का use करेंगे तो हम इस sentence में हम R के साथ not का use नहीं कर सकते और not का use नहीं कर सकते तो हमें ये तो clear हो गया कि यहां पर improvement की requirement है यानि कि no improvement हमारा answer option नहीं हो सकता, no improvement हमारा answer option नहीं हो सकता अब बसता क्या है हमारा कि option unless एक ही option में है वो है option second so jis option में unless होगा वही हमारा correct answer option बन जाएगा so correct answer option is unless we are sure next question पर आते हैं यह आपके सीजल मेंस का question है बच्चो ध्यान देना next question की बात करें this lock will not open unless you don't use the correct code you don't use the correct code again आप देख सकते हो कि यहाँ पर don't use को underline करके दे रखा है don't use को underline करके दे रखा है तो आपको simple ध्यान रखना है कि unless चाहे पहले वाले clause में आई या बात वाले clause में आई जहाँ पर भी unless use होगा वही हमारा conditional clause होगा वही हमारा conditional clause होगा और just clause में भी unless आएगा, उस clause में हम कभी भी not का use नहीं करेंगे, उस clause में हम कभी भी not का use नहीं करेंगे, तो again हम no improvement को तेक नहीं कर सकते, क्यूंकि यहां पर improvement के requirement है, तो easily we can eliminate this option, easily we can eliminate this option, हम easily इस option को eliminate कर सकते हैं, अब point आता है कि बच्छो, हम इन में से किस option को take करेंगे, first, third या फिर fourth, तो आप देख सकते हो, first में भी not आ रहा है, और not आ रहा है, it means यह भी नहीं होगा, did तो बात की बाता आएगा या नहीं आएगा, पहले तो हम not से ही eliminate कर सकत हैं, अब असता है हमारा third या फिर fourth, so यहाँ पर हमें क्या दे रखा है बचो, यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, you, and you के साथ, हमें क्या दे रखा है, don't use, tense कौन सा है, indefinite, tense कौन सा है, हमारा present indefinite, and present indefinite कहता है, एक point समझ लेना, present indefinite का बचो, एक point क्या है, कि present indefinite के अगर आपको present indefinite के अंदर अगर sentence आपको negative दिया गया है तो उस case में आप use करते हैं do or does. उस case में आप use करेंगे do and does. do का use वहाँ होगा जब subject आपको plural form में दिया होगा, do का use वहाँ होगा जब sentence में subject आपको plural दिया होगा, like you, like we, you, we, I, they, और does का use हम वहाँ करेंगे बचो जब भी आपको sentence में subject singular दिया होगा and singular होता है हमारा he, she, it या किसी single person का नाम. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप singular देखेंगे तो does and plural देखेंगे तो do. लेकिन यह कब होगा जब sentence हमारा कैसा होगा, negative, same tense में अगर हमारा sentence affirmative होता है, तो वहाँ पर हम कभी भी do and does का use नहीं करते, उस case में हम कभी भी do or does का use नहीं करेंगे, उस case में हम लोग क्या use करते हैं तो वहाँ पर use करेंगे with singular subject, word की first form में s or es, with singular subject, word की first form में s or es, हर एक point को note down करते चलेंगे, लिखते हुए चलेंगे, ज़रूर, and with plural subject हम use करते हैं verb की first form ये ध्यान लखना है हम use करेंगे verb की first form अब यहां पर क्या दे रखा था you you को देखकर हमें clear हो गया कि use आएगा तो use आएगा तो इसलिए हमारा answer option fourth होगा इसलिए हमारा answer option कौन सा होगा बचो fourth answer option होगा चली कने एक स्थात्य कोशन ये कोशन आप देख सकते हो again CGL मेंस का कोशन है जो 3-2-2022 में हुआ था 3-2-2022 में हुआ था देखो एक चीज तो बच्चों बहुत clear हो चुकी है कि प्री और मेंस के कोशन में सिर्फ और सिर्फ number of question का difference है हम level की बात करें same rule आपका pre में है same rule आपका mains में है तो आप अगर एक बार ढंक से तयारी कर लो तो pre और mains निकालना आपके लिए बहुत मुश्किल नहीं है बहुत easy है देखो बचो अगर तयारी कर रहो तो ढंक से तयारी कर रहो तो ढंक से करो अधर्वाइस छोड़ दो चलिएका नेक स्टाथते है next point की बात करते है next question दे रखा आपको he will lose all his wealth if he doesn't mance his ways, बिल्कुल बात सही है भही, होता ही है सही है, चीजों को बदलोगे नहीं तो चीजें हाथ से निकलें की लिखनें की बिल्कुल क्लियर है यह कोशन आपके ऐसे सीजल प्री का है जो कोशन आपके सीजल प्री के अंदर जो 28.2021 में हुआ था उसमें पूछा गया कोशन है अगें आप देख सकते हो इसमें एक सेंटेंस में एक पार्ट को अंडरलाइन करके दे रखा है तो आपको यह चेक करना है कि यह दे रखा यह करेक्ट है या फिर नहीं है अब देखो मैंने अभी आपको एक पॉइंट समझाया था इससे पहले वाले कोशन में जो मेंस का कोशन था सीजल पाइस का अब यह कोशन है प्री में बट पॉइंट तोनों में सेम है वो पॉइंट क्या सेम है वहाँ पे भी मैं आपको समझा कर आई कि प्रेजेंट इंडाफिनेट के अंदर डू और डॉज आता है ठीक है डू विद प्लूरल अंड डॉज विद सिंगूलर अब grammar में double कुछ भी use नहीं होता double कुछ भी use नहीं होता अगर do में es आता है तो हम दुबारा s और ea का use नहीं करते तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको do and does मिले जब भी आपको do or does मिलते है ये बहुत error आती है सिफ conditional में ये tense में भी बहुत error आती है कि do or does के साथ S.O.R.E.S. दे देता है did के साथ second form दे देता है hat के साथ first form दे देता है second form दे देता है तो इस थरह की nature of error बहुत बार अब S.S.E. में आने लगी है तो आपको ध्यान डखना है कि अगर आपको do and does मिलता है अगर आपको बचो do and does मिलता है तो आप अचे ध्यान रखेंगे वहाँ पर हम use करते हैं वर्फ की first form with do and does we use only first form of the verb हम do and does के साथ सर्व वर्फ की कौन सी form यूज करते है first form same point पर ये question आपके CGLP में आया हुआ है यहाँ पर doesn't के साथ आपको man में S दे रखा है doesn't के साथ आपको S दे रखा है और हम जानते हैं कि does के साथ कभी भी S और ES का use नहीं होता सो यहाँ पर he को देकर ये तो decide हो सकता है he को देकर do नहीं आएगा और again S लग रहा है ये भी नहीं होगा do not meant क्यू नहीं हो सकता no improvement तो होगा ही नहीं क्यूंकि S आपको S आपको S दे रखा है ये भी नहीं हो सकता it means हमें decide करना है between second and third कि which one will be the correct answer option कि second and third में से कौन सा सही answer option होगा क्यूंकि दोनों में S नहीं है तो यहाँ पर हमें क्या देखना पड़ेगा he को जो मैंने अभी आपको समझाया था जो मैंने समझाया था आपको कि क्या होता है does आता है singular के साथ और do आता है plural के साथ तो वही point यहाँ पर है subject he कैसा subject है बचो कैसा subject है singular and singular क्या लेकर आएगा does को और does के साथ हम लोग लिखेंगे वर्फ की first form so इसी लिए इस part को जो replace करेगा वो कौन सा part करेगा second part करेगा it means second is the correct answer option चलेगा next question पर आते है बचो if I was you I would not lose temper in this situation बहुत सारे लोग एग्रेसिव होते हैं बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं हालकि कभी भी जल्दी से एग्रेसिव नहीं होना चाहिए situation को समझना चाहिए person को समझना चाहिए हो सकता है कभी-कभी चीजे हम देखते कुछ और है होती कुछ और है तो मेरा यही एक मानना है कि आप चीजों को पहले समझो चीजों के बारे में जानो काम रखने की यानि की कूल रखने की कूल रहो as a cucumber समझते हो ना कूकूमबर की तरह हमेशा शान्त रहो और अगर कोई भी काम आप अच्छे शान्त दिमाग से करते हैं तो आप देखेंगे कि result हमेशा आपको आपके favor में मिलेगा हमेशा आपको वो मिलेगा जो आप expect करते और जब आप गुसे में कोई चीज करते हैं तो हमेशा चीजों को खोते हैं तो कोशिश करिएगा जब भी आप कोई भी situation में हो तो अपने temper को temper समझते हो ना अपने आपे को खोना नहीं है वही चीज यहाँ पर दे रखिये if I was you अगर मैं तुम्हारी जगे होता यानि कि मैं तुम होता तो उस केस में मैं कभी भी अपने temper यानि कि मैं अपने आपको नहीं खोता आपे को नहीं खोता अब पॉइंट किया अदा है कि if I was you अब इसका बहुत ही एक छोटा सा और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉंसेट है जो मैं आपको भी समझाओंगी बहुत ही इजी लांग्वेज में आप बच्चे इसको समझ लेना और उस चीज को आप कभी नहीं बूलेंगे देखो यह जो नेचर है ना नेचर ओफारर है यह वाली इफ आई वाज यू वाली यह बहुत ही फेवरेट है यूपसी की भी NDA CDS की बात करें उसमें फिक्स है NDA में तो कोशन फिक्स है ही कि आना ही आना है और यह नेचर ओफारर आपके SAC की भी फेवरेट है SAC भी अगर कंडिशनल पे कोशन डालता है तो इससे जरूर डालता है यह कंडिशन टू के अंदर आती है पास्ट के अंदर आती है और हमेशा SAC की SAC इससे रिलेटेट कोशन जरूर कंडिशनल सेंटेंसे में डालता ही है तो आप आज इस concept को बहुत ध्यान से समझ लेंगे देखो बचो, दो चीजे होती हैं आप बचो ने पढ़ा होगा is, r, m was, were इनको आपने पढ़ा होगा as a helping verb as a helping verb ऐसा ही आप बचे पढ़कर आयोंगे as a helping verb ठीके, लेकिन आज मैं आपको एक चीज बताती हूँ वो क्या है, ये आपके as a, r, m जितने भी होते हैं, was, were ये हमेशा helping का काम नहीं करते कभी-कभी ये बचो आपके main वर्फ का भी काम करते हैं कभी-कभी ये आपके main वर्फ का भी काम करते हैं देखो बचो, वर्फ दो फॉर्म में आती है वर्फ दो फॉर्म में आती है एक helping और अगर वो वर्फ helping नहीं होती तो वही वर्फ आपके main वर्फ के फॉर्म में यूज होती है वर्फ दो फॉर्म में आती है, एक तो helping और अगर वह helping नहीं है तो दूसरी कौनसी फॉर्म होगी, main verb, यानि की helping और main, अब देखो, यहां पर आपको ध्यान रखना है, is RM कब helping है और कब helping नहीं है, इस चीज को समझेंगे या बच्छे, मैंने आपसे बोला, बहुत simple सा example लेंगे, I am teaching, I am teaching, और एक मैंने आपसे बोला, I am a teacher, I am a teacher, I am teaching और एक मैंने आपको बोला, I am a teacher, इस case में आप दो चीजे देख सकते हो, वो क्या है, यहां पर भी M, और यहां पर भी M, बट एक I am helping होगा, बट एक I am helping नहीं होगा, अब आपके माइंड में डाउट जरूर आएगा, कि माम आप एक को helping बोल रहे हैं, और एक को helping नहीं बोल रहे हैं, ऐसा क्यों? तो आपको एक चीज समझ लेनी हैं, बहुत सारे ऐसे student भी होंगे, जो मुझे देख रहे होंगे, जो इस point को समझ रहे होंगे, जिन्होंने English हो सकता है, बहुत weak है, क्योंकि देखो, मैं हमेशा मैंने एक चीज नोटीस करी है, जो भी वर्णे एक्जाम की तैयारी करने आते हैं, उनमें सबसे जादा weak subject, अगर बच्चे से पूछो, तो सबसे पहले वह clear words में बोलता है, कि सबसे जादा खतम वह English में ही है, English ऐसा subject है बच्चपन से पढ़ता आ रहा है, और फिर भी सबसे जादा weak वह English में ही होता है, उसका reason यह है कि उन्होंने कभी भी चीजों को seriously तरीके से पढ़ा ही नहीं है, या आप ऐसे भी कहलो कि स्कूल में उस तरह से नहीं पढ़ाया जाता है, जिस तरह से इन exam में questions आते हैं, जिस तरह से इन exams में English पूछी जाती है, इसलिए आज सबसे जादा weak student जो आता है वह आपके English subject का ही आता है, जो subject को मैं पढ़ाती हूँ और मैं हमेशा इकी चीज़ नोटिस करती हूँ, मैं कोई भी student आता है मेरे offline में पूछ तो English कैसी है, तो सीधा बोलता है खतम, एक student ने तो एक ऐसा reply दिया था कि मैंने एक बार पूछा क्लास के अंदर, डामो क्लास की मैंने पूछा बच्छो अच्छा इंग्लिश में पूटा कैसी है, कहता माम बिल्कुल ventilator पर है, माम समझ सकते हो ना वेंटिलेटर पर, कुछ भी नहीं आता, ABCD थोड़ी बहुत आती है उसके लावा कुछ नहीं आता, पॉइंट क्या है कि खतम होना और उसको सीखना, अगर आप किसी भी काम को रेगुलर वेसिस पर करते हैं, तो इसका रिजल्ट आपको दिखाए देगा, एक student ऐसा है जो बोले कि मेरी English अच्छी नहीं है, mindset कले मेरी English अच्छी नहीं है और मुझे नहीं आ सकती, एक ऐसा student जो यह बोले कि मेरी English अच्छी नहीं है लेकिन मैं अच्छी कर सकता हूं, तो देखो दोरो के intention पे चीज़े डिपेंड करते हैं, intention मतलब कि दोरो का mindset ही decide करेगा उस वह सीख सकता या नहीं, एक ने साइट का रखा है मैं सीखी नहीं सकता और एक ने बोला है कि मेरी अच्छी नहीं है बट मैं सीख सकता हूं, तो आप किसी भी काम को करिए, आप किसी subject में weak है यह आपकी गलती नहीं है, लेकिन आप उस subject में weak ही रहें अब यहाँ पर आप गलत हैं, क्योंकि आप सुधार भी सकते हो, अपनी weakness को strength बनाने के लिए definitely you have to work, आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा और काम एक दिन का नहीं है, यह daily basis के practice है, so daily basis पर definitely आप जुड़े रहें हमारे साथ, यहाँ पर देखो point कियाता है, simple point है I am teaching and I am a teacher, in both sentences हम M को एक बार helping गोल रहें और एक बार helping नहीं बुल रहें, उसका reason, यह reason सिर्फ आपका teaching है, यह reason सिर्फ आपका teaching है, teaching is a verb and whenever verb is given after is our and was word, जब भी आपको verb दी हो after is our and was word, तो यह helping होगी, लेकिन अगर मैं teacher की बात करूँ तो teacher मेरा कोई काम नहीं है, teacher is a naming word, teacher is a naming word, किसी का नाम है, मैं पढ़ा रही हूं मुझे नाम दे दिया teacher, आप अच्छे बढ़के पढ़रो आपको नाम दे दिया student, मैं किसी चीज से लिखके पढ़ा रही उसको नाम दे दिया मांकर, मैं किसी चीज पर लिखके पढ़ा रही उसको नाम दे दिया smart board, तो यह सब क्या हमारे naming words यह तो है, और जितने भी naming words होते हैं यह सब हमारे noun होते है, यह सब हमारे क्या होते है नाउन, ऐसे teacher की बात की जाए बचो तो teacher is a noun, teacher is a noun, और noun को replace कौन करता है बचो, pronoun, noun को replace कौन करता है बचो, pronoun, एक ऐसा word जो noun और pronoun को qualify करे, उसको हम क्या बोलते हैं बचो, adjective, क्या बोलते हैं उसको, adjective, a word which is used to qualify a noun और pronoun, एक ऐसा word जो noun और pronoun को qualify करने के लिए यूज किया जाता है उसको adjective बोलते हैं और जब भी आपको after is a RM noun, pronoun, adjective मलता है यही helping verb आपके किसका काम करेगी, main verb का, किसका काम करेगी, main verb का, अब देखो यहाँ पर point क्या है, हमने वास के साथ you देखा, it means यह किसका काम कर रही है बचो, main verb का, अब यहाँ पर जभी main verb का काम करते हैं और बात करते है past की में जब भी हम बात करते हैं, एक hypothetical sentences की त आप ध्यान रखेंगे, हम कभी भी was का use नहीं करेंगे, हम कभी भी was का use नहीं करेंगे, उस case में हम हमेशा जो use करते हैं, उस case में जो हम हमेशा use करेंगे वो वर का use करेंगे किसका use करेंगे बचो? वर का, वर का, चाहे अब आपको subject singular form में दिया हो या फिर आपको subject plural form में दिया हो, आप बोट सबजेक्स के साथ वर का यूज करेंगे बोट सबजेक्स के साथ वर का यूज करेंगे, because मैं तुम्हारी जेगे नहीं हूँ मैं ऐसा इमाजिन कर रही हूँ मैं ऐसा इमाजिन कर रहा हूँ यानि कि हम सिफ इमाजिनेशन की बात करते हैं, हम सर्फ किसकी बात करते हैं?Imagination की जो हम ऐसी life की बात कर रहे हैं, जो unreal है जो real में possible नहीं है और जो real में possible नहीं है तो it means हम एक imagination की बात करें, kalpna की बात करें जिनको kalpní वाक्य भी कहा जाता है, hypothetical sentences भी कहा जाता है और वहाँ पर आप हमेशा were use करेंगे आप मेंसे कुछ ऐसे student भी बैठे होंगे जो इस class को देख रहे होंगे वो सोच रहे होंगे हमने तो बढ़ा था एक होता है was और हमने बढ़ा था एक होता है were हमने बढ़ा था school मेhe वह was का use तो होता है singular के साथ और वर का यूज होता है प्लूरिल के साथ तो फिर क्या हमने ये गलत पड़ा था तो आप बच्चों को मैं एक चीज बता दू आपने ये बलकुल भी गलत नहीं पड़ा था ये वहाँ पर होगा बस इतना ये समझ लो ये वहाँ होगा जब आप बात कर रहे हैं किसी action की जहाँ पर आप बात कर रहे हैं किसी action की बट यहाँ पर कोई action नहीं है इसलिए हम यहाँ पर was की जगे लिखेंगे were और was incorrect है इसलिए हमारा answer option होगा first इसलिए हमारा answer option होगा first because हम यहां पर बोलेंगे if I was you किजएगे if I were you यह कोशन आपकी SAC CGL मेंस का कोशन है जो 8-8-2022 में हुआ था 8-8-2022 में हुआ था चलेगा next question पर आते है बच्छो next question की बात करें one can never imagine how hot he gets in Delhi unless one doesn't go there in person देखो अब point की आता है बिल्कुल सही है डेली का temperature बहुत जादा होता है अब यहां पर मैं भी feel कर सकते हूं इस चीज को because मैं वही पर हूं इस time तो यहां पर point की आता है कि आप देखो यहां पर unless देखा बैने आपको बताया था कि जहां unless देखे जहां when देखे जहां if देखे जहां provided देखे जहां until देखे वो आपका conditional clause होगा वो आपका क्या होगा? conditional clause तो हमें यह clear है यह conditional है दूसरा मैंने आपको point समझाया था आज भी समझाया है कि unless हमारा कैसा word है? negative word है कैसा word है बच्चो? negative word है और जब negative word होता है तो हम कभी भी not का use नहीं करते हम कभी भी not का use नहीं करते because वो अपने आप में ना नहीं है वो अपने आप में नान आई है और जो वो अपने आप में आना है तो हम कभी भी not का use नहीं करेंगे सो यहाँ पर यह हो ग्लियर हो गया कि हम ढगके जह नहीं लगाएंगे यानि कि हम doesn't नहीं भोलेंगे अब error हैं और यहाँ पर error है, इसलिए examiner ने no error भी लिए दिया, it means उसने ये तो clear कर दिया, कि sentence में एक ना एक पार्ट में जरूर error है, इसलिए उसने चारो option में parts break करके दे दिया है, उसने no error नहीं बनाया, अब देखो यहाँ पर हमने unless को देखा, unless को देकर decide किya not नहीं आएगा, not नहीं आएगा तो error किस पार्ट में हुई, not नहीं आएगा, error किस पार्ट में हुई, second part में, because second part में ही unless one doesn't go दे रखा है, और जिस पार्ट में हमें नंट दे रखा होगा बच्छो, वही हमारा as a correct answer option take होगा, is it clear, समझाया बच्छो, point, देखो हर एक point को जरूर लिखते चलेंगे, यह मत सोचो कि मैं यह live देख रहा हूँ, मैं यह video देख रहा हूँ, वीडियो नहीं, यह class है, class उसी तरह से feel कर और जिसे आप offline पढ़ते हो, आप उस तरह से feel करके पढ़ोगी, offline पढ़ोगी, teacher सामने कड़ा है, it means मैं सामने खड़ी हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, हर एक point को जरूर लिखेंगे, यह जो time है, जो यह time आप दे रहे हो, देखने के लिए मुझे, वीडियो को देखने के लिए, class को देखने के लिए आपके लिए बहुत precious है, क्योंकि हर एक minute की value होती है, हर एक minute की value होती है, बही कहा जाता है न, seconds की value से पूछो जिसके train चूटी है seconds में, यहां पर देखो point क्या है कि आप हर एक point को जरूर लिखते चलेंगे, आप देखो यहां पर unless के साथ में आपको answer भी बता देती हूँ, हाला कि आप टिक करेंगे option काम खतम होचाएगा, बट मैं answer जरूर बताऊंगी, when के साथ हम does का use नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे ? क्योंकि जब not नहीं आएगा तो does भी नहीं आएगा it means हम बोलेंगे one goes, क्या बोलेंगे one ? goes क्योंकि one is a singular subject, और singular के साथ हम उसको affirmative बनाएंगे, बनाएंगे, सिंगुलर के साथ, अगर हम उसे अफ़मेटे बनाएंगे उस क्लाउस को, तो वहाँ पर लगाना पड़ेगा S और E S. So हम बुलेंगे 1 गोज. चलिगा, next question पर आते है बच्छू. Unless you carry a COVID-19 negative report, you can travel by year. सबसे जादा सताय हुए लोगी C point से. आपने कोविट में देखा कैसा टाइम आया था जब इंसान इंसान से डर रहा था. तो देखो, समय का कुछ नहीं पता कब बदल जाए. तो चीजों में क्या है कि हमेशा अच्छी चीज़े करो. और एक चीज़वार है कि हमेशा कोशिश करो knowledge लेने की. देखो, knowledge अपनी है, बागी कुछ भी अपना नहीं है. सिर्फ एक knowledge एक ऐसी चीज़ है, बागी कुछ भी अपना नहीं है. इस दुनिया में देखो, point या है, आपको check करना है unless. आप देख सकते हो, unless के नीचे underline करके दे रखा है और जिस पार्ट को underline करके दे रखा है, उस पार्ट के लिए नीचे रिप्लेस्मेंट को check करना है. उस पार्ट के लिए नीचे रिप्लेस्मेंट को check करना है और ये कोशन आपके SSE CGL मेंस का कोशन है जो 29.01.2022 में हुआ था. 2022 का ही कोशन है ये आपका आपको check करना है कि unless correct है या फिर नहीं है देखो बच्चो only की बात की जाए तो only हमारा conditional word नहीं है अब until की बात की जाए तो unless और until दोनों ही unless और until दोनों ही आपके negative words है बलकुल सही और ये दोनों ही अपने साथ not को लेकर नहीं आते है बलकुल correct है not को लेकर नहीं आते है बलकुल correct है लेकिन हम until का use वहां करते है जब हम time की बात करेंगे until का use हम वहां करते है जब हम time की बात करेंगे आपने बोला मैं तब तक wait करूँगा जब तक teacher नहीं आता, यानि कि teacher class को start नहीं करता, या teacher लाइव नहीं आता, यानि कि वेट किस चीज़ को देख कर रहे हो, लाइव आने का एक time fix है, class का एक time fix है, तो आप time देखा और आपने वेट करना शुरू कर दिया, और जब भी वेट की बात करते हैं, तो वेट किसको देख कर होता है बचो टाइम को देख कर, किसको देख कर होता है टाइम को देख कर, और टाइम के लिए हम लोग लगाते हैं until, लेकिन unless की बात की जाए, unless time नहीं, unless आता है for condition, unless आता है for condition, बट यहाँ पर हमें condition की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर हमें कंडिशन की बात नहीं कर रहे हैं, यह वही वाला केस हो गया, जैसे दो फ्रेंड से आपस में खेल रहे थे, पता चलिए घरवालों को दोनों खेल रहे हैं, तो एक ने दूसरे से बोला, अच्छा मेरा को एक फेवर करोगे, मता मेरी एक हैल्प करोगे, उसे ब पड़ेगा, क्यूंकि आज कल का टाइम ऐसा ही है, बिना मतलब कर आज के टाइम में कोई किसी की हेल्प नहीं करता, यानि हमेशा बहुत रियर case में कुछ exceptions होते हैं, हर जगे exception होते, कुछ exceptional case होते हैं, जिन में person without hidden reason आपकी हेल्प कर दे, बटना आज कल का जो टाइम है, वह यहां पर बिना मतलब के बच्छों कोई किसे की help नहीं करता तो यानि कि उसने आपके आगे शर्त रख दी help वो करेगा लेकिन उसके लिए शर्त है कि आपको उसे favor करना है same शर्त यहां पर है आप travel कर सकते हैं by year लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि आपको कौन सी report लेके जानी ह COVID-19 की negative report यानि कि वहां पर आपके लिए case हो गया on condition that का case हो गया बच्छों आपके लिए on condition that का और on condition that को बोलते हैं हमारा provided क्या बोलते हैं बच्छों provided जिसको आप बोलते हो हिंदी में बशर्त है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा बट मेरी भी एक शर्त है यानि कि बशर् कर रहे है, provided की, so unless, जो replace होगा वो किस के साथ होगा बच्छो provided के साथ किस के साथ होगा बच्छो provided के साथ, so provided को हम unless की जगे यहां पर use करेंगे, इतना समझ है है बच्छों, देखो बच्छों हर एक point को जरूँ लिए, मैं बार बार आप से बोलती हूँ बार बार आप से ए day by day चीज़े निकल नहीं ही हैं तो उसको दुबारा से अगर हमें लेकर आना है तो उसके लिए हमें एक note की जरुवत पड़ती है, it means हमें notes की जरुवत पड़ेगी और notes कहां से बनेंगे जो मैं आपको बोल रहे हूं लिखने के लिए वहीं से बनेंगे और यही notes आपके revision के लिए काम आएंगे, so I think आपको सारी चीज़े clear हो गई होगी क्यूंकि आज हम इतना ही रखेंगे बचो, next class में फिर हम कुछ कोशन करेंगे previous year's के conditionals पे ही, so आज के और students आप एक चीज़ धियान रखेंगे कि हमारे YouTube चैनल को subscribe जरूर करें और maximum से maximum students कोशिश करें, share करने की, ताकि उन बच्चों तक चीज़े पहुँच पाएं, जो बलकुल serious crowd है उस तक पहुँच पाएं, वो daily basis पे मारी classes ले सकता है, grammar part के लिए और आप and English को लेन न भूले, so thank you students